अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए नीलांजनम् समाभासम् रविपुत्रम् यमागरजम् चायामातुरतम् भूतम् तम्नमामीशनेचरम् हर सुबह कई उम्मीशनेचरम् क선शें नेकर आती है नई नई स्कीमे भी दिन की शुरुवाद से श्रू हो जाती है इसोनेवाले इसकीमे बनाते हैं और जल्दी उठनेवाले स्कीम को अंजाम अग़ाती हैं इन दो लड़कियों की भी एक स्कीम है वो स्कीम क्या है इन से सुनते हैं Q प्रिया में दूद लेके किचन में रख देती हूँ और उसके बाद मॉनिंग वॉक पे जा रही हूँ ये स्रिष्टी है मैंगलोर से आई है अपनी विद्वा मा को पीछे अकेली छोड़कर अब तो दो मिनट में दूद ले लेती हैं दूसरा मैडम तो इतना इंतिजार करवाती थी कि खड़े खड़े दूदे फट जाता था तो हरोज एक ही बात करता है किसी दिन मेरा गुसा फ हम्रा बील अज पहली तारीख है पिछला महिना का पेमेंड 1449 रुपाईया कर ले लेना इस ओके अजी विश यह प्रिया है एक बड़ी कमपनी में परसनल सेकरटरी है बिना वजय कोई काम नहीं करती है आप सोच रहे हैं ना यह परसनल सेकरटरी क्यों बनी मैंने आपकी ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट का बहुत नाम सुना है पर आप मुझे जॉब की क्या गारंटी देंगे देखि जॉब की तो कोई गारंटी नहीं होती पर हमारे ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट में खास ट्रेनिंग दी जाती है अपने बस की कमजोरी समझने और उसका सही स्तेमाल करने की पता है हमारे यहां बीस पसंद निकली लड़के आपने बहुत से शादी कर लेती हैं तो मैं आपका फॉर्म भर्दू मिस्प्रिया या अपकोर्स ओम धन्पति हजबंडाय नम्हां अरे क्या बाते प्रिया जल्दी उट गई और चाय भी बना रही है डोंट वरी तेरे लिए भी बनाई है अरे वाँ एक बात बता जब तुछे मॉनिंग वॉक जाना ही नहीं होता तो तो ये सुबह सुबह ट्रैक्सूट क्यों पहनती है जॉगिंग की किसे पड़ी है बस स्मार्ट लगने से मतलब है और वो तो मैं वैसे ही हूँ और अपनी तो लाइफ में बस एक ही पॉलिसी है लुक स्मार्ट, टॉक स्मार्ट, तॉक स्मार्ट and you'll find smart, what you say? अरे यार मेरी सिर्फ एक ही पॉलिसी है कि मैं smart लोगों का mood खराब नहीं करती, no comments. Anyway, तुझे याद नहीं, आज मेरी salary का दिन है, तुम्हारा मतलब middle class के लोगों के लिए हर महिने की दिवाली का दिन? अरे यार, एक बात कहूँ, तो बहुत lucky है, you know, मुझे तो एक धन की job भी नहीं मिलती. वैसे, I agree. एक personal secretary की job, ओपर से इतनी अच्छे income और company की तरफ से ये मकान, car और तुझ जैसी pengist. By the way, कहा है मेरी इस महने का किराया? 5000 रुपे. Please? आज नहीं, यार. एक हफ्ते बाद, ना? मुझे मालूम था, तु यहीं कहेगी. वैसे, तु भी मेरी तरह किसी की personal secretary क्यों नहीं बन जाती? तेरी ये महने की कम से कम जिक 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 तो खत्म होगी. Personal secretary? ना तो कोई course किया है और नहीं कोई experience है. छोड़ यार, course wars, training experience. तुझे मैं train कर दूँगी. इनसे में लिए, ये है Mr. Gaurujietli. मा के लाट प्यार ने निकम्मा बना दिया. स्वर्गी पिता जी के कारोबार का वोज उठाएं, या भिर अपने अर्मानों को पूरा करें, अभी तक decide नहीं कर पाए. क्या करूं मैं, कन्फिज्ड हूं मैं, क्या करूं मैं, कन्फिज्ड हूं मैं, सपनों और हकीकतों में जी रहा हूं मैं, जो नहीं था चाहता वो कर रहा हूं मैं, सपनों और हकीकतों में जी रहा हूं मैं, जो नहीं था चाहता वो कर रहा हूं मैं, भस कया उलच कया मैं किस बावाल मैं? Whoo-ло-olla-loan.. क्या करूं मैं , καंफ्यूस्डु हूं मैं क्या करूं मैं, कंफ्यूस्डु हूं मैं दुनिया जाए चांद पे मुझे है क्या पड़ी मुझे है क्या पड़ी के क्या बचाती है घड़ी आख खोर सोऊं या के नींद में चलूं सोऊं जागू जागू सोऊं सोता ही रहूं अपनी मर्जी का मैं मालिक हूँ हर हाल में ववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव रोजदक से पाच अपनी लग गई है वाट चाहता था जिंदगी में ठाट सिर्फ ठाट रोजदक से पाच अपनी लग गई है वाट चाहता था जिंदगी में ठाट सिर्फ ठाट लोग मुझ को कहते हैं के मैं हूँ आलसी काम पे हैं मस्ती करना मेरी पालसी काम बान पाल तू मेरे खयाल में क्या करूं मैं कंफ्यूज्ड हूं मैं सब्नों और हक्यकतों में जी रहा हूं मैं जो नहीं था चाहता वो कर रहा हूं मैं तरो दो भोए लजग ने की वाल मिly वह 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 की जी सीगर, लजग दो लजग बढ़ खोडifi हैंक्स फैन, तू मेरा सच्चा फैन है, आख मारते ही ओन हो जाता है मैं नहीं, यह फैन है, आख मारने से यह ओन नहीं होता, इसे स्विच अन मैंने किया है तेरी इतनी तारीफ करती हूं, तू सुन-सुन के बोर नहीं हो जाती नहीं यार, मैं बैठे-बैठे बोर हो गई हूं, अच्छा प्रिया, तुम परस्नल सेकेटरी की चोप इछले दो साल से कर रही हो न, यह रोब, टेल मी सम्टिंग, शुड़ आ नो, यह नो एक एफिशन सेकेटरी वो है, जो जितनी जल्दी हो सके, उतनी जल्दी अपने बॉस से शादी कर ले, और उसके बाद यह राग बोले, तन-मन-धन, सब कुछ मेरा है स्वामी, सब कुछ मेरा है, तेरा मुझ को अरपन, अब क्या रहा तेरा? तो आ गई न, अपनी लाइन पर, तो तेरे वो बॉस को फसानी के इरादे कहां तक पहुँचे? बॉस तो मेरे कंट्रोल में है, पर प्रॉब्लम है न, कि मेरा बॉस साठ साल का बुड़ा है, शादी शुदा है, जिन्दा वाइफ है, और उपर से उसके दुब बड़े बड़े लड़के हैं, तो तो उसकी वाइफ के मरने का इंतजार कर रही है? वेरी फणी, मैंने सुना है, मेरे बॉस का छोटा लड़का बिजनिस जॉइन करने वाला है, अगर वो लवेबल नहीं है, और देखने में भी कुछ खास नहीं है, तो इसमें प्यार की क्या गुंजाईश है? It's a matter of relation. No love without relation, and no relation without love. पहले रिष्टा बनता है, फिर प्यार होता है, और फिर प्यार से रिष्टे निभाये जाते हैं. प्यार से रिष्टे निभाये जाते हैं. भाईवा, बास आके देखा, तो भी के ले का छिलका था. ये तो पबबर शेर है. अबितूशना, ठीक है. तेरी चूडियों की खनखना हट से मेरा दिल जन्जोर उठा। तेरी बुलबुल जैसी भोली से मेरा लistling जाना चूट गया। नार्ण जाना गया ह। यहार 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 भार ही नहीं हो रहा है यार अर वह सिरी कहा है कितनी बर बोला है मेरे आँ सॉरी फिर से लेट हो गया आँ मैं कमें या कमें या कमें कर दो लो कि कुछ पेपर्ज हैं साइन कर ने हैं तुम भी तुम सुवा सुवा बॉर करने जाती अजाती आँ सॉरी बलाक से ओके बलाक से कर देता हूं मुन्ह see आ आ मधर let me Kwriter AUF atrás मुन्हाब लूशा ध्यार से तेनी हाता है जहां हमेशा बूल जाता जा तुने मुझे कल के लिए बाए आज के लिए का था धा संकल के लिए का था गल के लिए बाए आज के लिए का था रहलते जा हैं कोई बाट नेивать अगली बर्थ तरि और दो नियाँ आउंगा जारहा है। अज कियो आपने यो यो किग आप दो यो यो बाई आप बाई मुन्ना थोच ले यह आउदा लेगा मुन्ना यदेग लुक्ट अट अज़ेशन मुन्ना खॉच के युद इने कि लिए थे लुँ Hello? Hello? जी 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 जाई है, लोन चाहिए है हाँ हाँ, उम लोन लेट मी आसके वन थिंग, एड्स को रहा हुँँग। दान्स ? आप तो अप अप्मेरे अपर आपकर को आपके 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 मुझा आपके तो जो आपके लोन कर दून है ठीक है? हलो. लुण। क्या है वे तु आलतु फालतु लोगों को भाव देता रहता है। यार तु यह सम्मत कर। तु बस एंजॉय कर। वोड़ियो में एंजॉय कर। इतना बड़ा बिजनर शोड़ गया मेरा बाप। मरत वे पता है क्या बोल गया था? कि एड़ा दस गुना नहीं कम सेंथा लेना और तु कर। अर तु कर रहा है एंजॉय कर. और अमेरे सुनु तैरी यारी है अग्सकी चुनु तु मेरी सुनु तु मेरी सुनु पर। मेरे की मतलब है तु आमने दिल की सुनु यार। और बाप का क्या होका? तेरे बाप की तरह से कि ए प्रफॉरी बिगड़ मत देख्या मैंना तुझे फोरेस्ट सोलुशन देता हूं सिंपल सिंपलिफाइट सॉलिशन तुझ सेकर्टी रख लें सेकृडरी क्या और वो क्याएग टुझेन वो वो करेगी जो तेरे पुझ पिताजी चाहते थे टीरे बिजर्स को डबल करेगी ट्रिपल करेगी देख्याओ तेयरे पाप ने कित नी मेहनत की कितना सारा पैसा ही कशता करके टिया सब बेकार जा रहा है, गवर्मेंट को टैक्स जाता है, इससे अच्छा तूसे इस्तिमाल कर, इंजॉय कर, और थोड़ा अपने दोस्तों का भी भला कर, और बाकी काम तो तेरा सेक्रेटरी समालेगी, एक ऐसी सेक्रेटरी, जो हुनहार हो, जिम्मेदार हो, क्यूट हो, सेक्स क्यों गौको को, सेक्षा यौदा ओी कर, दिह रहा हो, सेक्माला बाकी कतुता है, जो हुन् . एक सेक्रेटरी रख ले यहां जो हो वे बड़ी ही जिम्मेदा क्या मसीजार है आइडिया तेरा थैंक्स है तेरा शुक्रिया तुम ऐसे किसी से कर ले प्यार तर ले ना ना पड़े उठा चुझी ना ऐसे भर में सब कुछ है तेरे कर में Let's pump it harder, go burn the dance floor Let's pump it harder, no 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 आम सभी देखे कि वो हम एश करेंगे सब जिन्दगी के मसे हम प्याश करेंगे है बात में तेरी दम, एदोस्त मेरे सेक्रेटरी रख ले एक हम, एदोस्त मेरे किसी बास की बन सेक्रेटरी तू, फिर कर ले उस शादी तू चल पोर न कर तू मेरी याद, तिरी बहती सारी है बिकार रूपेबर में चलिशते हार दे, अपनी राइब को जरा सवार ले पड़े काम की तूने बात कही, अब लाइफ में होगा सब सही चल छोड़े तू तू में में, मेरी बात मान ले, मान ले अगर में मान लू, ऐसा बास कहां में ढूड़ो विर में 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 विर यस सा बिल्ख तूने होचीetošा इंटवीड काल हाजव, विर ले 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 बात तो थी को सबसक है, पर जाना कम है 2016- week Good morning. May I come in? Oh, of course, please. Come in. Thank you. Sir, these are my certificates. Okay. Miss Shishti. Yes. आपने कोई एक्स्पिरिंट सिर्टिफिकेट नहीं? ओ a yes sir. मैं एक fresh candidate हूं. Oh okay, तो I'm sure आपको पता होगा के परस्नल सेकरिटरी की क्यार रिस्पोंसिबिटी होती है. Yes sir, परस्नल सेकरिटरी की रिस्पोंसिबिटी है इक principle पर बेस्ट है to control तन मन और्धन? Excuse me? What do you mean? Sir, it means तन to take care of your appointments and और्धन take decision by your mind, not by heart and और्धन to take care of your financial and investment decisions Okay, और्धन और्धन I mean और्धन और्धन Exactly Good So, what are your expectations from the job? Whatever as per company's policy I'll accept it Okay Tell me something about your family background My father is no more, sir Two years ago, he died My mom lives in Mangalore in my hometown alone Oh, I'm sorry about your father But You should also leave your mother alone I mean You can also do a job in Mangalore You can also do a job Your mother looks good Right? But anyways Now you've come to Mumbai So I think you're perfect for the job You're hired Thank you, sir Um When can I join you? Um Tomorrow And you'll write your appointment yourself Is that okay? Yeah, yeah I can also write that Um If you don't mind Yeah, sure I'll give you a format I'll give you a format There you go This is a basic format Salary mentioned Okay Okay And yes I have another duty Sir Um What? Um I have to receive your girlfriend's phone And I have to ignore the wife's call Don't bother Either my wife or girlfriend Thank God Thank God? No, no I mean Thank God for the job And Thank you Thank God Thank God Thank God Um You're probably Office of Pion Yes, madam My name is Ravi Good My name is Srishti I'm your boss's new secretary Oh Yeah Oh Oh, hi Hi I'm Salony Great, I'm Srishti So how do you find the office? Yeah, it's nice Yes Good And And Where are all the people? Uh We'll come here Pinky too Pinky Yeah Great Hi, both of you Hi Hi Salony I have to hear something Like great What's that? It's you, yaar Me? Yeah, you're great Srishti She's Pinky the Great Oh, hi I'm Pinky I'm Srishti Good morning, sir Good morning everybody Hey Srishti How are you? Sir? I'm fine Good morning, welcome to my little empire And I've heard that now you've called me Gaurav Sir Look, no one doesn't call anyone here Good morning Gaurav They call everyone in his name Where are you? Good morning Gaurav Look, right Ragini? Yes Right Salony? Right Gaurav Right Mahesh? Come on, let's go Shishti Shishti, now that you've joined the company I'll be really frank with you I've kept my personal secretary I've kept my personal secretary Yeah But I'm sure You know what to do And what to do Right? I don't want any disturbance I don't want any disturbance These phone calls Visitors Nothing Yes I'll work on mobile But I can report you about every activity Right? Yes, if you like it, I'll do it Just don't bother me Don't bother me This is my job, sir Don't bother me Now Hi everybody Hi Hello Thank you Hi It's for you Thank you Hi Hi Thank you Vinay ji And tell me, what's new? New? New is that, Gaurav Ji's new secretary came What are you talking about? Yeah Where are you? Just behind you Wow Awesome What's this? After Oh God I can't believe this Hi Vinay Vinay Patra You're the new secretary here, right? Yeah My Gaurav's best friend We're friends of childhood What's your name? Srishti Srishti Shetty Srishti Shetty Srishti Shetty Oh yeah Srishti Shetty Nice Very beautiful name The same name The same name The same name Thank you You're welcome Anyways Anyways I'll go inside and I'll see you around Bye Oh my God Koi bhi ajaata hai Kabhi bhi ajaata hai Kahi bhi chala jata hai This is a hotel from Ramburo It's too much Muna bada pyaara Mami ka dulaara Muna bada pyaara Mami ka dulaara Koii kahe chand Koii aankh ka tara Aray koii kahe chand Koii aankh ka tara Hase to bhala lage Rohe to bhala lage Mami ko uske bina Kuch bhi acha na lage Hase to bhala lage Rohe to bhala lage Mami ko uske bina Kuch bhi acha na lage Jiyo mere lal Jiyo mere lal Tumko lage Mere iumar Jiyo mere lal Muna bada pyaara Mami ka dulaara Muna bada pyaara Mami ka dulaara Koii kahe chand Koii aankh ka tara Aray koii kahe chand Koii aankh ka tara Ek dhin wo maa se bhola Phenko ya gas chula Ek dhin wo maa se bhola Phenko ya gas chula Chalo ATM se Cash hum nikaale Cheese, burger, ice cream Pizza, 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 khali Chalo ATM se Cash hum nikaale Cheese, burger, ice cream Pizza, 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 khali Bind karo, roti Mami kuch ka maa Mami kuch ka na saki Bas usse takti rahi Jiyo, jiyo mere lal Jiyo, mere lal Tumko logye meeri umar Jiyo, mere lal Muna bada pyaara Mammi ka dulaara Muna bada pyaara Mammi ka dulaara अरे कोई कहे चांद, कोई आँख का तारा अरे कोई कहे चांद, कोई आँख का तारा क्या थी आगे के लाइन? अरे भूल किया यार ये सुष्टी आज कोई कःष्टिव्ल है? आप ही इस आफिस में अहे तो फेर्टिवल कहें थो पनृब्री छिश्टी आप अपने गाम पे यहान पर यहान अरा रैध नूंज है अस्तेतें गांद एप Richter 2,000,000,000,000 PV, 2,000,000 dolar, 2,000,000 krachar, on what account sir? friendship account तुइने Facebook का स्टेडिस चेक किया ओया यार friendship account friendship account okay शॉय इसको जानता है तू हाला अरहा अरे इसने मुझे रविज़ भेज़ तुझे वी वेज़ा किया मेरी बुजनस फ्रेंड यार क्या बात कर राया, बहुत अचिया है यहार एला यह कोन? हॉव ई हॉद रहा हॉद टेरा हॉद तो कमाल है धंदमाल है जदू मनौरंजन की दुकान है इस नॉट सो फ़नी संटी इट इस पॉनी विन बजाता है और गो प्रंग नाचता है तु क्यों टेंशन लेरी है हाँ है मुझे टेंशन तुझे दिखाई नहीं दे रहा है मैं क्या कर रही हूं मुझे समझ में निया तो मैं क्या करूं है तेरे पास कोई जवाब छोड़ना यार अगर मैं तेरी जगह होती न तो पता है क्या सीन होता विनए बजा रहा है बॉस और मैं डांस कर रहे हैं सीरियसली, दस दिन के अंदर-अंदर हमारी शादी का कार्ड में तेरे हाथ में दे देती तू है ना, हर बात पे अपने अर्मान फिट कर लेती है तू मुझे यू घूर के मत देख तो क्या, चुपचप अपनी आखे बंद कर बैच जाओं अरे नहीं यार, तू अपनी आखो का तैलेंट मुझ पर नाबरबाद किया कर, तुझे एक बात बताओ, तू अपने मूझ से स्यादा आखों से बोलती है इसका प्रॉपर यूज कर, एक तो विनै को डराने के लिए और दूसरा गॉरव को पताने के लिए यह लोगनों क्या लगता कि मैं बेव कुव मॉर्न और जाओं इस्ट मॉर्डी बॉर्ड़ड तू अर अर्मॉम्भी की बारिश्छा यह टल्यू वाणी शिष्टी, अन्युचैश्टी, अन्युचैश्टी अन्यू वाणीग Okay, morning. Morning. Hi, the way from my side to the good morning. Good morning. As usual late, sorry. तु अज़ अज़ अमिताब बच्छन लग रहा है यार. अज़ा कर रहा ने तु, बना रहा है मेरा? यार, मैं तेरा बनाँ बनाऊगा? तु अज़ अमिताब बच्छन लग ही नहीं रहा है? बिए भी बिल्कुल वैसा कर रहा है सच में? हाँ तुझी वह दिवार का सीन याद है? जब अमिताब बच्छन और शाषिकापूर मिलते है और अमिताब बच्छन शाषिकापूर से कहता है भाई मेरे पास गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैंक बैंस है तेरे पास क्या है? मेरे बाप चोड है वाला याद है ना वह सीन करें? ठीक है लेकिन थोड़ा अलग करेंगे मैं शाषिकापूर के डालग बोलूगा, तु अमिताब बच्छन के डालग बोल। ठीक लेकिन अलग कैसे? अरे c année अरे तुझे समझ आजाएगी बस रड़ीantu रूल तो बोल रूल भ driving you already य॥ तेरे पास तरे पास घाड़ी है बंगला है बैंक बैलंस है य॥ मेरे पास क्या है? क्या है मेरे पास भाई? तेरे आकस पी तेरे पास माह है हाय है टिरे पस्... टिरे पस... माा यह ए तुो बहुत लएगी है, तु बहुत है, तु बहुत लखी है, तु आपस... तु आपस मा मा है टिरे पास मा यह यहろ, मैए नहीं है, लुक्त आमक झालायो अब क्यू चले गए पबकाश fronts अब क्यू चलेगे पापा के पास मॉब, क्यू मॉब, क्यू चलेगे पापा के पास मॉब, क्यू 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 तुम्हें शायद पता नहीं, गौरब का इस दुन्या में कोई नहीं है, अंकल, अंकल एक बाथरूम डांसर थे, अंटी को हमेशे यही टेंशन लगी रहती थी, कि कहीं गौरब भी एक तिन अंकल की तरह, और तुम्हें तो पता है, गौरब को डांस का कितना शौक है, वही हुआ एक दिन. कि उसी वक्त अंटी कम्रे में अंटी कम्रे में इंटर हुई अंटी का हाट फेल हो गया जैसे ही वह इंटर हुई, गौरब फिसल कर गर गया और जैसे अंटी ने वह देखा, अंटी का हाट फेल हो गया. बिचरा गौरब कि आप सॉरी गाइज सॉरी तुझ जानता है ना माम की बात आती मैं थोड़े मोशनल हो जाता हूं आप सॉरी मैं हूना तेरे जिंदगी में हां बाई तुझे कभी चिंता को दिने जरुवत नहीं है अच्छा यार गौरब कुछ पैसों की जरुवत थी यार आपकोस मैंने द थैंक लिए ये ले आज ही गिरेड़ है दूबेची ये फ्रेंड्शिप अकाउंट क्या है क्या है कि मैडम एक जबाने में इसे हेल्प कहते थे आजकल इसे टोपी पहनाना कहते हैं अभी तक कितने की टोपी पहना दी है यही तक्रीवन टोटल 24 लाक और आज की एक मिलाकर 25 लाक और आप चुप चाप देते रहें अब बहुत से हम क्या सवाल जवाब कर सकते हैं तो आप खर भोग कर तमाशा देखने मालों में से हैं आग में जलकर अपनी चम्री जलवाना किसी को पसंद नहीं है आपको पसंद है तो आप जलवा सकती है मैं तुम्हारे जैसी कायर नहीं हूँ जस वेट एंड वाच मुझे एसा लग रहा है कि मैं किसी बिस्नेश हाउस बे नहीं किसी ड्राम कंपनी में काम कर रही कल गाने और म्यूजिक पर्रोग्राम था और अग्रामा असलमें वींए की कंपनी आप में विने की दोस्टी एक ड्रामा है वाट दियुयो मेर्णा obilHuh略 इसी तरह से उसे उसकी मा की याद दिलाता है, एमोशनल हिलिंग के डोस देता है, और उसके बदले बड़ी-बड़ी फीस ले जाता है. दोनों डॉक्टर डॉक्टे खेल रहे हैं, यार. अरे यार, तो तू मम्मी मम्मी खेलना शुरू कर दे. तो पागल तो नहीं हो गई है? देख, तेरे बॉस की कमजोरी है उसकी मा, जिसे वो मिस करता है. इसका फाइदा उठा रहा है विनय. अगर तू अपने बॉस की मा बन कर उसका खयाल रखेगी, तो जिन्दगी भर तेरा बॉस तेरा खयाल रखेगा. इसलिए प्रोटेक्ट पॉस. अगर इसमें तू काम्याब हो गई ना, तो समझ ले, जिन्दगी भर के लिए खुद प्रोटेक्ट हो जाएगी. प्रोटेक्ट? तो एक काम कर. कल अपनी कंपनी की बैलन्स शीट लेकर आजा. अ, गॉरव… या, सॉरी. अ, इसलिए. गॉरव, मैंने एक रिपोर्ट बनाई है, आवल अप्रीशियेट अगर तुम पढ़ लो तो. अच्छा. देखो, रिपोर्ट तुमने बनाई है. तो तुम ही पढ़ो. मैं सुनता हूँ, तल मी. तो क्या हिलते दूलते सुनोगे? प्लीज, वाइ डूंट यू गमें सिट. ओके. हैपी? इनसान अपनी मर्जी से हिल्डूल मिनी सकता अब. गॉरव, तुम्हे नहीं लगता की काम की बात को कभी सीरिसली लेना चाहिए? नहीं. I mean, of course, yes. लेकिन इस सो बोरिंग, यार. आपको बोरिंग लगता है. इसलिए ओर्गनाइजेशन की यह हालत है. मेरा अंदाजा बिलकुल सही था. और क्या है आपका अंदाजा? गॉरव, हमारी ओर्गनाइजेशन का हर एक एंपलॉई टेक्स एवरी सीरिस थिंग लाइटली. और इसका कारण हो तुम खुद. क्योंकि तुम हर बात को लाइटली लेते हो. जैसे कि अभी अभी तुमने कहा, इस बोरिंग. क्या करें, बोरिंग है, तो है. इसलिए तुम अपने ओफिस को डांसिंग फ्लोर की तरह यूज करते हो. तुम्हारे हे लापरवाई का नतीजा है, पिछले दो साल से कंपनी लॉस में चल रही है. वो दिन दूर नहीं, जब ये कंपनी बंद हो जाएगी. तुम्हारा घर बार सब चला जाएगा. और तुम रास्ते प्या जाओगे. नाचते नाचते भीक मांग रहे होगे. और हो सकता है किसी डांस बार में नाच रहे होगे. और तुम्हारा दोस्त भी ने तुम्हारे ही पैसे तुम पर उड़ा रहा होगा. Oh shit. Oh shit. क्या सच में ऐसा हो सकता है? Of course. क्योंकि तुम सारा का सारा काम स्टाफ के बरों से करना चाहते हो. अरे पर स्टाफ तो में इसलिए रखते हैं, कि वो काम करें और हम आराम करें. सालरी भी इसलिए देते हैं. आकि वो काम करें और हम इंजॉई कर सकें. By God. Gaurav, समझो. इस और्गनेजेशन को चलाने के लिए सबसे ज्यादा तुम्हें महरत करनी है. यह देखो कंपनी की बैलन्स शीट. पिछले दो साल से कंपनी लॉस में जा रही है. Gaurav, प्लीज अगर कंपनी को बरबाद होने से बचाना है तो प्लीज कॉंसेंट्रेट. आफिस टाइम से आओ, और यह जो फालतू के विजिटर्स है ना, इनको अववाइट करो. आशिष्टी, आई थिंक तुम ठीक है रही हो. यह रिपोर्ट पढ़के मुझे अंदाजा होगा है कि मैं कितना गलत हूँ. थैंक यू. मेरी एक शर्त है. तुम यह विने किती हुए लॉलिपॉप जोजना प्लीज बन करो. बाबाए, ठेक केर. सुची, कारी क्यों हम वर्वाँ? खोदे, कैसे बलाए माका? इतना आए जूमे नाचे, चल दूर करे सनाते, मस्ती की दुन में काले. अब होस है ना बाकी, यो बात बनाले साथी, जीने का मजाने में. चस्पो को साहे कर, बातों में आने दो. चाहत के आंगन में असरत को चाने दो. देखो पलपलबसे हैं चाहत की सौगाते, इन में खुद को तू पसा ले, इन में खुद को तू डूबा ले. अरे, प्रिया, तू अचानक मेरे ओफिस में. ग्रेट यार, वट अ सप्राइस. हाँ, यह सप्राइस विजिटी है. मैं यह देखने आई हूं कि मेरे लॉडली इतना बड़ा ओफिस कैसे संभाल रही है. बाइद अभी, तेरे बॉस का कैबिन कॉन सा है? मेरे बॉस का कैबिन वहाँ है. एक बात बता, सारे सवाल खड़े-खड़े पुछेगी या बैठेगी भी. कितने दिनों बाद पहली बार मेरे ओफिस में आई है. अरे, यार, सृष्टी, तू तो बहुत लगी है, यार. इतना बड़ा आफिस और इतना हैंसम बॉस, ओपर से यह कुवारा भी है. ओगाड, मेरी तू किसमती खराब है. एक्स्क्यूज में, क्या सोच रही है तू? नहीं, कुछ नहीं. अच्छे यह बता, तूने अपने प्यार के प्रोसेस की शुरुआत की या नहीं? प्यार का प्रोसेस? यह क्या है? देख, तूने मुझे बताया था ना, कि तेरा बॉस अपनी मम्मी को बहुत मिस्स करता है. तू मम्ता क्या है? वही, लविंग, केरिंग, शेरिंग, एंड सेक्रिफाइस. यही तो है प्यार की पॉसिबिलिटी को स्टेबलिश करने की शुरुआत. यानि प्यार पॉसिबल. वैसे भी, हर एक को बच्चा बने रहना काफी अच्छा लगता है. ओ माई गॉड, चार-चार एलेमेंस. एक बिचारी लड़की कैसे संभालेगी यार? फिलाल तो सिर्फ लविंग और शेरिंग पर कॉंसुंट्रेट कर. सफरिंग और सेक्रिफाइस? कुछ तो उसके लिए भी छोड़ देना. एक्स्क्यूज में, मिस्टर विने. हाई, आप बिना परमिशन के अंदर नहीं जा सकते हैं. वाट? तो मुझे अंदर जाने से रोक रही हो? तुम्हारे कहने का मतलब है कि मुझे अंदर जाने के लिए अंदर जाने के लिए अपने दोस्से मिलने के लिए तुमसे परमिशन लेनी पड़ेगी. प्लीज आप थोड़ दिर वेट कीचे, मैं गौरव को इंफर्म करती हूं. क्याप? गौरव वेने आया है, जाने सेंद हम? ओके. या नौ यू किन गो. गौरव? यह तरी सेक्रेटरी क्या पागल होई है? मुझे कह रहे हैं कि I can't enter without admission or permission, what is this? तो इसमे नराज होने ही क्या बात है, वो तो सिर्फ अपनी दूटी कर रही है. दूटी? अब यार, दूटी गई भाड में. हम दुने ने सेकेटरी क्यो रखी थी? ताकि कोई हम दुनों को डिस्टर्बना कर सकें जब विजिटर्स आइं. देख गौरव, इसको समझा दे अगली बार ऐसा ना करें वर्ना. वर्ना क्या? क्या है यार ये, समझा इसको? देखो शिष्टी, अगली बार जब विने ओफिस आए, तो उने… तो मैंने कहे दूं कि यहां यहां पर वापस ना है. देखो विने, अब मुझे वही करना चाहिए जो शिष्टी चाहती है. मेरे बिजिस ग्रोथ के लिए. I hope you understand. Gaurav? Gaurav, तू क्या कह रहा है यार? ठीक है. तेरा बिजिनिस तू समाल, और तरी यह सेकर्टी तू ही समाल. अच्छा यार वो… मुझे दो लाग के जरुवत है. एक चेक लिए देदे प्लीज. वो… Mr. Vinay, आप पचीस लाग रूपे पहले ही Gaurav से ले चुके हैं. और हमारा हक बनता है कि हम आपसे रिकावर करें. तू आप रिकावरी प्रोसेस के लिए तयार हैं? वाट? गॉरव यह क्या बोल रही है याद में? एंड दिस इस वर यू. मेरी और गॉरव की तरफ से? प्लीज प्लीज. प्लीज. संझा. ठीक है, Gaurav? तू समाल अपने बिजनस को. और अपने सेकेटरी को. प्लीज. रलाक्स, Gaurav. प्लीज. व्के. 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 तो तेक टेंशन, प्लीज. या, व्कुड. तद. अगर दस गुना ना से, तो आपका बिजनस डबल जरूर करूँगा. I promise. प्लीज. व्के. प्लीज. तुम प्लीज. प्लीज. व्के. व्के. तुम बन गई हो मेरे जीने का आसरा. तुम मिल गई तो मुझ में आया है होसला. ओ खुदा तेरा शुक्रिया, तुने सुन ली मेरी दुआ. मुझ को भी तुने दे दी है जीने की एक बजा. वही है हू बहू जिसकी थी जुस्त जू. जो ख्यालों में थी. नीदों में खाबों में, मैंके गुलाबों में, जो सवालों में थी. कैसे करूं बया, क्या मुझ को है मिल गया. कहा जा रहा था मैं, और मैं हूं कहा आ गया. ओ, खुजा तेरा शुक्रिया, तुने सुन ली मेरी दुआ. मुझ को भी तुने दे दी है जीने की एक बजा. अंचुई आखों में खाबों का मेला है, मस्ति सी चाई है. खामोश सासों में नई उमंगे हैं, नई सी अंगडाई है. एहसास हो रहा है, बदली है मेरी जिन्दगी. मुझ से लिपट गई है, अज नभी सी कोई एक खुशी. ओ खुदा तेरा शुक्रिया, तुने सुन ली मेरी दुआ. तुछ को भी तुने दे दी है जीने की एक बजा. कल दे जीने के लिएन के लिए खुट है. वे टोंगे लिए प्रद्द मतलवारा है. वे टोंगे प्रश कहते हैं. प्थर. अगर इसको यह पर धंसे लगाना है, तो इसके लिए हतोड है. हाँ विज्ट मॉर्णिग विज्ट मॉर्णिग सर्व क्या है प्रॉप नो नो इस वोके गुड मॉर्णिग मेरे मुन्ना कैसे हो ठीक हूं और बात खुश भी हूं भगवान करे तुम हमेशा हुश रहो तेको मेरी खुशी जाँ का मेरी तुम्हा हात भी हुशओ प्रॉष। टुम्हारे हात मेरी। मेरे हात मे कैसा हुशव 16th उन बिश्ऱ हैं मेरे सय्दी मेरे बेधाँ राइव कि मेरे बिताँ को ड़र से जादर भी को यह मिन ओवार टाइमीग को politics already मैं, सारा दिन तो वैसी ओफिस में रहती हूं, मैं तो मेरा मतलब वह नहीं है, मेरा मतलब है कि सारा दिन साथ में नो परस्नल टॉक इन ओफिस, प्लीज, तैस लिक माई बॉइ, बाई-बाई तुम समझती क्यों नहीं कैसे करूं शादी की बात तुम्हें पता है कौरफ के आँखों में कुछ दिखता है क्या दिखता है वही जो उसके दिल में है और तेरा क्या हाल है पता नहीं तु एक काम कर, कुछ दिन के लिए अपने होम टाउन चली जा वो किसलिए तुछी दर्दे दिल का एहसास होता है या नहीं पता चल जाएगा तो ही मुझे पता मैं उसे क्या बोलूँ जाएगा तुछी पता जाएगा तुमारी मुझे तभीद खराब है अँछी तुमारी मुझे खराब है लेकन शिष्टी वो किया तुम नुपरी चौड़ जाएगा यो आरे नहीं तोड़ी दिन के लिए जाना है ताड़ यह सो यह सब छोड़ दो, okay, I'll pay for it, relax, but, but it's my personal problem, Gaurav, please देखो शुष्टी, एक बाद अटना, तुम्हारी कोई भी प्रोब्लम परस्नल नहीं, मेरी भी है, so relax thanks for concern, please, Gaurav, मुझे ट्रेन से ही जाना ठीक है भई, तुम्हानी जेद के आगे और मेरी नहींचे लेगी, आज शाम को तुम्हार चोड़ दूगा, और कल स्टेशन पर, is that okay? yeah, thanks and don't worry, सब कुछ ठीक हो जाएगा, मुझे भी अच्छा लगता की प्लेन से जाना थे खाएगा, मुझे भी अच्छा लगता, तुम्हार तुम्हारा सी थी, सीट नमबर टू, हाँ, यह और तुम्हारा सी थी, सीट नमबर टू, यह यह जाएगा, यह यह तेखो, अपन ख्याल रखना, और यह यह रोना बन खरो, मुझे देखा नहीं जाता, तुम्हारी ममा मतलब मेरी मम, मैं शोर उन्हे कुछ नहीं होगा, शील भी फाइन, मुझे एक और टेंशन हो रही है, क्या, तुम्हें खाना कौन के लाएगा, मैं, मैं पहले भी मैनेज कर लेता था थ और यह फोन कर लेता, और रोज भी फोन करोगी तो बहुत अछा लगेगा, करूंगा, बाइ बाइ मामी को प्रणाम देना थेक्राइड थेक्राइड थेक्रार थेक्राइड थेकरर। प्लाइड मैंने तुम से जूट कहा, मैंने तुम्हें मैंगलोर जाने की सही वजह नहीं बताई अरे अम्मा, अम्मा किधर है तु, अरे किधर कही दर्वासा खुला छोड़के, किपनी लापर बुद्वाइब। अरे अम्मा किधर थी तु, अरे बेटा तु, अम्मा मैंने पोरा घर ढूण लिया, कल फोन क्यों तो आज आगे, सब ठीक तो है न, सब ठीक है अम्मा, बस तेरी याद आ गई, भाकर आ गई, तभी तो मैं सुबह से तेरा इंतजार कर रही थी, इसलिए दर्वासा खुला छो ठीक है, ये काम बहुत हो गया, छोड़ना, इधर बैठना, मा, क्या बैठना, अरे तु, देखना, मैं तिर लिए बहुत सारी चीज़े लाई हूँ, क्या ज़रुत थी ये सबकी, कुछ नहीं होता, मा, देख, अरे, इतना खर्चा करती है, इन सबकी ज़रुत ही क्या, बस ज़रुत ही जाती है, कितनी साड़िया है घर में, और लेकर आई, हम, अम्मा, देखो, आप पंजाबी हो, और पापा मैंगलोरियन, आपको पता है, आपका मुझ पर इतना असर है, कि किसी को लगता ही ने कि मैं मैंगलोरियन हूँ, सब मुझे पंजाबी समझते हैं, क्यो क्योना मैं आपके लिए पंजाबी दमा ढूलो, कहना क्या चाहती है तो, अरे कुछ नहीं, आमा, देखो, मेरी जो मासी थी, उनके अरेंज मारी चुई, और उन्होंने फिर से उसको तोड़के भाग कर किसी और से शादी कर ली, और अप इतनी सयानी थी, कि आपने किसी को मौका ही नहीं दिया, पहले ही भाग कर शादी कर ली, क्योंना मैं भी अपने, कोई भाग के शादी करने की जरुरत नहीं है, कोई भी लड़का मैं तुम पर फोर्स नहीं करूँगी, जिससे शादी करना चाहती है उससे शादी कर ले, बस तेरी शादी कर दू, तो मैं समझ करने वाला था ठीक ठाक पहुच गई यहाज आप रिष्ट और कोई परिशानी नहीं नहीं बिल्कुल नहीं कोई परिशानी नहीं हुई अब तो वह ठीक है अब तो वह ठीक है अच्छली उनो शीव मिसिंग में बेटर अच्छा क्या मैं तुम्हारी ममा से बात कर सकता हूं अब शुर शुर क्यों नहीं लेकिन एक बात बताओ मेरी अम्मा सर्फ करनड बोलती है तुम क्या करनड समझते हो ओ नो फिर सा करो कि तुम्ही मेरी तरफ से उन्हें नवस्ते क्या देना कोगी ना शुर ओ इस लंच टाइम तुम लंच के लिए क्या कर रहे हो इंग रिए संच में तुम्हें मेरी प्तितनी चंता हैं अपटाया थू हदा तुम अपने हाथ से थने प्यार से क्ला हुआ धिए अ मिसीद्या हौ और मैं सोच रहू हुँ कि अब जब तूम यह नहीं हो तो क्यों ना मैं रागीनी के हाथ से लिए使 खाना और कमड वो और तुम्ही तु मुझे अच्छा लगता है। ओ माई गॉड। यह बच्चा मेरी जान लेकर रहेगा। करो, करो, मुन्ने बनकर मज़े लो मैं जो वहाँ होंगी ना तब तुम्हे बताऊंगी। अरे लिसन निसन मैं सिरफ मजाग कर रहा हूं, okay? in fact, मैं बाहर जा रहा हूं, होटेल मैं खाना खाने के लिए, अच्छा बात बताओ, हाँ, पूछो, तुम, सच मुच मेरे लिए तनी पुझेशिव हूं, I care for you, and I love you, okay, अच्छा लगाया सुनके, okay, bye, see you, you, मेरे मुन्ना, take care. हाई, सिर, कैसे हो तुम, अच्छा हूं, और ममी पापा कैसे है, पापा ममी, बढ़िया है, अच्छे है, तुम्हें याद करते रहते हैं, मुझे मिलना है उनसे, पापा ममी से, ठीक है लेकर अभी पापा ममी आट आप स्टेशन गया है, उनको मेरी शादी की बहुत जादा फिकर लगी रहती है, अरे, बच्चों की शादी की फिकर माबाप को नहीं होगी, तो और किसको होगी, तुम्हें पता है, मेरी मा का तो जवाब नहीं, वो मुझे कहती है, तुझे जहां शादी करनी है, कर, बस मुझे इंविटेशन कार्ट भेजदेना, तक ही मैं आशिरवाद देने आजाऊं, सही है, तो, क्या सोचा तुम्हें? सोच रही हो, सोच रही हो, और तुम्हारे जॉब का क्या हुआ? अपलाई के काफी जगर मैंने, हो सकता है, तुम्हारे मुझे इंट्रिवी देने आना पड़े, तुम्हारे मुझे इंट्रिवी देने आना पड़े, तुम्हारे मुझे नहीं समझेगी अम्मा देख तू भी एक मा है और एक वो मासी संध्या जो प्रिया और अपने पती को छोड़के अपने लवर के साथ भाग गई संध्या को किसी से प्यार हो गया इसलिए वो अपने पती और अपनी बेटी को छोड़कर चली गई और दूसरी तर्फ तुम्हारे पापा जो हम दोनों को अकेला छोड़कर इस दुनिया से चले गए लगता है भगवान को उनसे बहुत ही प्यार हो गया था यह प्यार कि इतना कॉंप्लिकेटर इशू है न अम्मा मेरी तो समझ में नहीं आता अरे तेरे क्या भगवान के भी स एलो सिष्टी मैं बस उटने इवाला था आफ जाने के लिए क्या कहा तुमने तुम उटने बाले थे जल्दी जल्दी उठो और ओफिस के लिए तियार और तुम्हें टाइम पर जोना है अरे उठता हूं बाबाबा उठता हूं तुम्हें पता है आज बहुत स्पेशल दे हाँ हाँ मुझे पता है आज तुम्हारा पर्त्री है तुमने तो मुझे बताया नी अरे बाबा कैसे बताता हूं वह इस हालत में जब तुम्हारी ममी बिमार है और परिशान नहीं करना चाहता था तुम्हें तुम कितने सेंस्टिफ हो ना कितने केरिंग हो मैं क्या कहूं तुम्हारी इस फीलिंग के लिए यू रेलिया स्वीठाट अच्छा मेरी छोड़ो यह बताओ कि अपनी लाडली बेटी से बिल कर अब ममा कैसा फील कर रही हाऊ शी हां हां अम्मा बहुत खुश है तुम्हें पता है अम्मा ने क्या बोला कि तुम जब तक यह हो तब तक अपने हाथ से खाना बना की खिलाओ उन्हें डर है कि मैं शहर जाकर खाना बनाना भूल जाओ उट शादी के बाद प्रॉब्लम ना हो हां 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 हसलो हसलो नहीं तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्यों बनाने का तो बता नहीं लेकिन तुम्हें बेदेखाना के लाना बहुत अच्छे से आता है है नॉटी चलो छोड़ो मैं तुम अरले यहां से क्या लाओ तुम कुछ मत लाओ पर जल्दी आजाओ प्लीज गौरव-गरव मैं बात में बात करती हूं अम्मा आगई किससे बात कर रही थी कोई नहीं अमा मैं गौरव बॉस से बात कर रही थी बॉस को नाम से बुलाती है शर्म है की नहीं कुछ तो तैजीब रख इधर मेरे लिए आई है तो चल मुझसे कुछ तो बाते कर सुबह से फोन पर लगी रहती है बॉस ने तो तुझे सर पर चड़ा रखा है देखो शेहर में संभल कर रहना पड़ता है लापरवाई ठीक नहीं है समझो जागी जागी से आखों में हाथ तेरे लेकर जागे हाई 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 जाग जाग से आखों में हाथ तेरे लेकर जागे हाई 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 जाने क्या किया है तुमने यार तुमसे मिलके जैन खोया दर्द पाया हाई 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 जिने का ही गया है मज़ा यार जब से मुझे तू मिला चा गया है रजब सा रशाद मेरी जाद जिने का ही गया है मज़ा यार रशाद से मुझे तू मिला चा गया है रजब सा रशाद मेरी जाद जाग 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 जे आखों में खाब दरे लेकर जागे हाई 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 जागे हाई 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 इश्क में ऐसी भी हालत हो जाती है पता नहीं था रब्बा खेरिया दिल से खुद की बात नहीं हो अब आती है पता नहीं था रब्बा खेरिया मैं रोज करू शुकराना तुझ जैसा मिला दिवाना तेरी बाहे मेरी दुनिया तेरा दिल मेरा अठिकाना जाने क्या किया है तुमने यार तुमसे मिलके चैन खोया दर्द पाया हाई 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 मैंने जो चाहा है हासिल किया तुझको खुद में हिशा मिल किया तेरा बिल्ला मुकदर मेरा मेरी जाँ लेगे जो जहा है हसल कियो तुझ को फुद में हुशा में कियो तेरा बिल्ला मुकदर मेरा मेरी जाँ जागी जागी से आखों में आप तेरे लेकर जागे हाए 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 कर दो कर दो नीन में भी ये धड़कन गुन गुन आती है पता नहीं था रब खेरिया हर सांस में मुझे को याद तरी तड़ पाती है पता नहीं था रब खेरिया मैं भी ना जानू क्या है ये प्यार का अफसाना मुझे को तो हर हालत में था अपनी मन्जिल पाना तुझाने क्या किया है तुमने यार तुमसे मिलके चैन को या दर्द पाया हाई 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 जिन्दगी से नहीं है गिला मुझको तुम जैसा हब तम मिला और आप चाहिए दुश्च वा क्या तेरी ने जाए जागी जागी से आखों में आप तेरे लेकर जागे हाई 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 जाने क्या किया है तुमने यार तुमसे मिलके चैन को या दर्द पाया हाई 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 जाए हाई 0 अरे यह सब क्या बढ़ने टेबल पर हाई गव यह सब गिप्स तुम्हारे लिए हैं देखो, टेंडर कोकनट्स. तुम मेरे लिए मैंगलोर से ये पानी नारियल लेके आई हो? अफकोर्स, गौरब देखो ये बिल्कुल फ्रेश है. ये हमने घर के आंगन से तोड़े हैं. तुम्हें पता है, मेरी ममा अपने देखरेक में चुने हैं. और मैंने खुद तोड़े, पता है उन्होंने क्या कहा? ये तोड़ो, वो तोड़ो, ने ने, वो अच्छा नहीं है, वो तोड़ो. सिफ तुम्हारे लिए. खुद नारियल, क्या? तुम, तुमने खुद नारियल? तुम पागल हो गई हो. 15-15 रुपए के मिलते हैं मुंबई में. तुम्हें कुछ हो जाता तो? प्रॉमिस करो, आज के बाद ऐसा नहीं करोगी. ओके बाबा, ओके आई प्रॉमिस. तुम्हें पता है, मेरी ममा ने मुझसे प्रॉमिस लिया है, कि ये सब कुछ तुम्हारे लिए है, मैं अपने लिए एक भीना रखू. तुम जानते हो, ये स्वीट, मेरी ममा ने खुड़ अपने हाथों से बनाई है. सिर्फ तुम्हारे लिए. एक मिनुट, मतलब इसमें से तुमने कुछ भी नहीं बनाया? हाँ, और देखो, ये केले के चिप तुम्हें पता है, हमारे घर के आंगन में जो पेड लगे है ना, उसमें से मेरी माने इतनी महनद से बनाया है. ये भी ममी ने किया, ये भी, मतलब तुमने कुछ नहीं बनाया मेरे लिए, रहे? हाँ, अम्मा ने बोला कि अगर मैं बनाऊंगी तो सब कराब कर दूँगी. ओके, और तुम्हेरे लिए कुछ लाई भी नहीं. लाई हो ना, ये देखो, मैं तुम्हेरे लिए गिफ लाई हूँ. Thank you, that's so sweet. वाव. क्यों? तुम्हें अच्छा नहीं लगा? किसी दिन इसे पहन के ओफिस आँगा जरूर. ये देखो, ये भी गिफ तुम्हारे लिए. Thank you. That is so sweet. एक बात बताओ, ये लाफिंग गुद्धा में ओफिस के लिए लेकर आई हूँ. तक तुम इसे ओफिस के टेबल पर रख सको. Thank you. तो मेरा और मेरे ओफिस अ किना ख्याल रखती हूँ. तुम्हे पता है कि मैं इसे क्यों लेकर आई हूँ? क्यों? अरे, मैं हमेशा थोड़ी नहीं रहूँगी. अगर मैं यहां से चली जाओ, तो तुम्हे इसे देखकर मेरी याद आए. मैं नहीं चाहती कि तुम मुझे भूल जाओ. क्या? क्या का तुम्हे? मैं समझा नहीं तुम्हारी बात, मुझे तुम खुल के बताओ, प्लीज. तुम ऐसे कैसे कह सकती हो? मतलब मैं अपने ओफिस के बारे में अपनी जिंदगी के बारे में नहीं सोचता तुम्हारे बिना? तुम कहरें कि तुम मुझे छोड के जारी? काम डाउन, गॉरभ, तुम खामका बात को सिरिसली ले ले हूँ. ट्रस्ट मी, I'm not going. मैं गहीं नहीं जारी हूँ. ऐसा कुछ भी नहीं है. कुछ भी नहीं तु. मैंने तो बस यहीं कह दिया था. तुम नहीं कह दिया इतनी बड़ी बात? हां.. कॉअच। मतलब तुम नहीं एक बार भी नहीं सोचा कि मेरे दिल पर क्या गुज़रे की बात कह दिया. मेरे मुन्ना मुन्ना बिल्कुल छोड़े बचे की तरह गर रहे हो सुनो काम डांग जस्ट ट्रस्ट मी देखो तुम्हें पता है यह मैं क्यों लाई हो तुम्हारे लिए हमारे यां मैंगलोर में जब इंगेजमेंट होती है तो लड़का इसको पहनता है क्या? क्या क्या तुमने? हाहां जब जब हमारे इंगेजमेंट होगी ना तो तुम इसको पहनना आइस सीरियस? या आइ लव यू वाट अ मैस यह तुन्हे रूम का क्या हाल बना दिया है माइ गौड यह क्या है क्या यह आफिस जाने में जल्दी थी मैंगलोर से में गौरफ के लिए कुछ चीज़े लाई थी मैंगलोर से? पर इसमें तो मुंबई का इड्रस है किसे बेवकुफ बना रही है? मैंने गौरफ को बोल दिया है कि यह जो ड्रेस है मैं मैंगलोर के सबसे फेमस शॉप से लेकर आई हूँ अरे, इंप्रेशन जमानी के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है अगर मैं उससे यह कहती कि यह सब मैंने यहीं से खरीद है तो फर्मैलिटी लगती तुझे पता है? इससे बड़ा केरिंग लगेगा और गौरव ने मान लिया होगा क्योंकि वो तुमसे प्यार करता है, नहीं? जी हाँ और बहुत जल्दी मेरी इंगेजमेंट होने वाली है क्या प्रोग्रस है यार अन्बिलीवेबल मैं तुझे कहती थी ना आखिर है ना स्मार्ट मूउव सहच है तन मन धन पर कंट्रोल के बाद अब दिल पर कंट्रोल करने में तुम कामियाब ही इसके लिए कॉंग्रेट्स कॉंग्रेट्स ओरी पार फिर से कॉंग्रेट्स एक बात बता तुने अपनी ममी से कहा था ना पहले गौरव घोडी चड़ेगा और उसके बाद नजरे कहां कहां प्या हाँ यार मैं तो भूल ही गई वो तो मा का लाड़ला है एक बात बता उसके कुछ लक्षन चेंज हुए या नहीं कहीं ये ना हो की शादी के बाद भी मुह में अंगुठा डाल कर तेरे पीछे पीछे आएगा और कहेगा सुसू आया है मॉमी मॉमी सुसू आया है हेलो मिस्स रिष्टी हाई अम आइ थिंक ये आपकी अनेक्सपेक्टेड विजट है मैं जानता हूं कि आपको मेरा चेहरा भी देखना पसंद नहीं है नहीं मैंने ना तो ऐसा सोचा नहीं किसी से कहा इनिवेज तुमसे एक सच बात कहूं मुझे हमेशा लगता था कि मेरी जिंदेगी में गौरफ जैसा दोस्त हो न तो गुजारा हो जाएगा लाइफ टेंशन प्री होगी लेकिन फिर तुमने मेरे होश दादी है अपनी सच्चाय और इमानदारी के साथ मेरा तो पत्ता ही काट दिया तुमने फिर मैंने भी सोचा कि ये छोटी-मोटी हेरा-फेरी और उधारी वाले काम छोड़कर कुछ सच्चा काम करो दिल से और आज मैंने अपना बिजनस खोला है and it's doing quite well good मैं बहुत खुशों कि आपने सही कदम उठाया anyway I must congratulate you and I must thank you क्योंकि इसके पीछे आपका हाथ है आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं but anyways अगर मैं आपके किसी काम आ सकूं तो मुझे बड़ी खुशी होगी एक काम जरूर कर सकती हो तुम मेरे लिए बस अपनी जैसी एक अच्छी इमानदार सेक्रेटी ढूनके दे दो मेरा भी बिसनस इंपरूब हो जाएगा don't worry मुझे आप अपना विजिटिंग कार दे दीचे फिर देखती हूँ आपके लिए क्या कर सकती हूँ लेकिन एक शर्थ है स्रिस्टी बिल्कुल तुम्हारी तरह होनी चाहिए सिम्पल, स्वीट, सेक्सी एंड सॉलिड 4S ये लो प्रिया तो आया नहीं प्रिया मैरम आ गई क्यों ना हम अब अपना बॉस चेंज कर ले बॉस चेंज कर ले क्या मतलब है तेरा तुम मेरी कंपनी जोइन कर ले और मैं तेरी तुझे नहीं पसंद रहा तो जाने दे लेकिन हुआ क्या अरे कुछ बता तो सही मेरी कंपनी का नया बॉस एक महिना नहीं हुआ उसे कंपनी जोइन किये आज उसने कंपनी की पॉलिसी डिकलेर की है कहता है पास साल में कंपनी की बिजनस को तीन गुना बढ़ाओ कॉस्टमर बेस बढ़ाओ जिसके लिए जिसके लिए जिसके लिए क्लाइट के साथ ले डाइट मीटिंग इंटर्टेन करो यूज अनफेर प्रैक्टिसिस आइव रिजल्स चौभीस घंटे काम करो जिसे मनजूर है वो डिमांड करे और जिसे नहीं वो रिजाइन कर दे तो फिर तूने क्या किया करती क्या मैंने रिजाइन कर दिया तू मेरे लिए कुछ कर सकती है क्या शायद कुछ कर सकती हूँ देख मैंने तेरे को विने के बारे में बताया था ना उसे भी एक तेरे जैसी परस्नल सेकेटरी की जुरत है को शिशकर उसकी शादी भी नहीं हुई है हाई सर्व I'm Priya मुझे स्रिष्टी ने भेजा है परस्नल सेकेटर की जॉब के लिए Amazing Fantastic यकीनी नहीं होता यहां मत बैठिए यहां मत बैठिए यहां मत बैठिए आप यह चेर जमानी से है यह लंदन से है यह इंडिया से है आप का बैठना चाहेंगी इंडिया आये प्लीज तो Priya जी आप फ्रेश है क्या क्या सर आप क्या क्या रहे है मैं तो फ्रेश कर आई हूं ने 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 अप मेरा मतलब है आप फ्रेश है यह एक्स्पिरियंस्ट ओ आपकोर्स आम एक्स्पिरियंस्ट मुझे दू साल का एक्स्पिरियंस है यह देखी मेरे सर्टिफिकेट्स प्रेश आप अप्रेश आप मेरी यह स्पिर्ट्री बनने आई हैं आपको पता तो होगा ना की सेक्रेट्री की क्या-क्या आपकोर्स पता है ओगनाइजिंग ट्रावल टिकेट्स, होटल बुकिंग, एक्सेट्रा होटेल बुकिंग? क्यों? क्यों? आप कभी बिजनस टूर के लिए आउट अफ मिडिया या फोरेंटर पर नहीं जाते कभी जरूरती नहीं पड़ी जरूरती नहीं पड़ी हाँ वो बिजनस टूर यह सब नॉट माय थिंक मैं नहीं करता है आइसी पर साल्री तो मैं पूरी लूँगी कितनी एक्सपेक्टिशन है आपकी? फिफ्टी थाउजन फिफ्टी थाउजन? प्रिया जी आपको ऐसा नहीं लग रहा कि आपकुछ जाहता एक्सपेक कर रही है आहां कर रही हूं प्रिया जी पैसे पेड़ पेना ही उकता है तो परस्टनल सेटरे भी पेड़ पे नहीं उकती लाखा रुपे का कोर्स करना पड़ता है अहां, वो तो है, ठीक है, मुझे मन्सूर है, आप, आप कप से जाइन करेंगी, कल से, नहीं, मैं नेक्स्ट वीक से आउंगी, नेक्स्ट वीक से, कल से क्यों नहीं, ओकी, तुम्हें कल से आजाओंगी, फैंटास्टिक, बाइ, स्रिष्टी, क्या सुपर होड सेक्रेट्री भेजी है मेरे लिए, शी आउस्टेंडिंग, वंडरफुल, पचास हजार, यह तुने क्या कर दिया, पचास हजार, कहां से देगा उससे, कोई बात ने, पचास हजार, कोई बात ने, मैनेज हो जाएगा, एक तुम्हेने के लिए आपास कर ले, बिस्नस तूर, वर्ल तूर, होटल बुकिंग्स, प्रिया और मैं, थैंक यू सृष्टी, थैंक यू, मौह, psychologists, दеखो पर, देखो पर, पर पर से है, चाहत की सांगाते, इन में खुद کو दूबसारे, इन में खुद کو तूटूबा ले, पस्मप से ही मती है, खुशियों की बाराते, जाने देना तू हातों से, जोल जा तू मेरी बातों से, तनहाई छटने दो तोडी को घटने दो क्या कहते है सपने घड़कन को सुनने को देखो पल-पल पसे हैं चाहत की सौगाते इन में खुद को तू बसा ले इन में खुद को तू डूबा ले दिल की सुने हम आज अपने ये पर दिये जहां में रब ने असे किल खुद्टी पीकर जीले इस पर तो चीबर तरखा कल किसमें होगा क्या दिल के समाजा बिजले कभी डूबे कभी निकले मर्जी में इसकी बहले आओ खुद को तुम ना रोको हो जाओ आपरा बिखरा दो खुशियों को बन जाओ बन जाओ देखो पल-पल पर से हैं चाहत की सौगाते इन में खुद को तूद बाले किसमत से ही मिलती है खुशियों की बाराते जारे देरा तू हथो से जुचा तू मेरी बातों से तनहाई छटने दो तूरी को बचने दो क्या कहते हैं सपने धड़कन को सुनने दो देखो पल-पल पर से हैं चाहत की सौगाते इन में खुद को तू बस सारे इन में खुद को तू दूबाले हाई स्रिष्टी हाई सिद्धार्थ यहां क्या हाल चाल फाइन कोई फोन नहीं कुछ नहीं बताया भी नहीं बस्योहीं बाइदावे, नाइसा फिसा नहीं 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 है तूमसे बात कहने थी एक खुश खबरी सुनाने थी तूमें क्या अ मेरी नौकरी लग गई है मुंबही मैं क्या बात कर रहा है oh my god seriously yeah seriously hello good morning hi kaurav इस नहीं कुशी किस बात की मना जारी है किस बात की बनाए जारी है अचली य। इस य। प्रेंद य। इस माउम्तान फ्रेंदाब oh siddhah, hi kaurav siddhah, nice meeting you, same here तो इस बात की इस बात की इस बात की गुशी है? मुझे इस ओफिस में दो हपते हो गए हैं पर यहां सारा दिन बैठे बैठे में बोर हो जाती हूं करने को कुछ काम ही नहीं है और उपर से मेरे कैबिन में तो मख्या भी नहीं बची है मारने के लिए आप तो निकल जाते हो अपने बिजनिस मीटिंग में या फिलगे रहते ह आपको वो नहीं ही उसकी यह मजाल को आप अभी आ बाली मैं क्या सुन रहा हुँ तुम पूरा दिन बैठे मैडम को घूरते रहते हो इस बस की नहीं सब चाहिता हूं नहीं सर यह काम तुम्हें फिरी में करता हूँ अब तेरी तो बॉस के साथ मजाग करता है सर आपको यह मजाग लगता है सर तो मुझे इस काम के पैसे दे दो मुझे कोई अब्जक्शन नहीं राम पाल मर जाएगा मेरे हाथो सालिद दबाऊ जाए यहां से कान के निचे दूंगए खीच के तलबाग यहां से मैं क्या बता हूँ I feel wasted I think मुझे यहां से चली जाना चाहिए ने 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 ऐसा मत करो एक काम करता हूं कल से ना तुम्हें साथ बिसनस मीचिंग मेले चलता हूं वैसे भीना मुझे तुम्हारी कंपनी बड़ी अच्छी लगती यहां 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 यहा तुमने मुझे फोन किया सुनो तुम घर पर ही हूँ और ओफिस जाने के लिए बिल्कुल तेयार हूं मैं तुम्हें पिक अपकर ने आ रहा हूं अरे वा यह खास महरबानी किसली है कुछ खास बात क्या खास बात है घास बात यह की तुमने इंगेजमेंट की बात कि लेकि आज से दस दिन बाद, सुभा इंगेजमेंट और शाम को शादी, दॉन तुम ऐसा करो तुम अपनी मम्मी से बात करने मैंगलोर चली जाओ, और मैं ओ, मेरी एक प्रॉब्लम है, मुझे ना पंजाब जाना पड़ेगा, मेरी अंकल है, मुझे ना पंजाब जाना पड़ेगा, हाँ, तो तुम भी मैंगलोर चली जाओ, मम्मी के पास, गुर आइडिया, लेकिन अगर हम दोनों ओफिस से चली गए, तो ओफिस को कौन सा मालेगा, एक काम करते हैं, आप अंजाब से यहाँ आजाओ, फिर मैं चली जाओंगी, ओके, मैं कम इन, वह, यह, कम इन, यह, जा बश्याओ, यह, मैं कमार, यह, इल्फियो, फिर मैं धना यह, इम कुमार, इम फ्रूम, साजन फर्मा लिएट, इस इस मैं काट, Okay, why don't you sit sir? Thank you. Yeah. मुझे मिस्टर गौरफ से मिलना है. Oh, I'm sorry sir. वो तो यहां नहीं है, आउट अप स्टेशन है. Miss Shishti. ऐसा है आप तो जानती है कि हमारी कंपनी आपके साथ रेगुलर्ली डील करती है. Yeah, I know. और यहली रेक्वाइमेंट ओडर आज शाम तक ही देना है. Okay. इस ओडर के उपर मैं इस बार 2.5% कमिशन चार्ज करूँ. 2.5% कमिशन? Shhh. देरे बोलिये. बहुत कॉन्फिदेंशल है. Okay, okay. गॉट इट. अगर आज शाम तक आप मुझे यह रकम, आप मेरी कैसे मदद कर सकती हैं? I have no idea. मुझे एकाउंट्स पर बात करनी पड़ेगी. जरूर, जरूर कीजिए. और जब आपकी तयारी हो जाए, मेरा कार्ड आपके पास है. मुझे एक फोन कर दीजिए. मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे यह कैश्टे में आएं. कहां मिलना है वो मैं आपको फोन पर पताऊंगा. So, see you in the evening. Excuse me. अगर शाम तक नहीं पहुँच पाया तो? तो मैं आपको ओर्डर कैंसल कर दूँगा. और आपके कॉम्पेटिटर को यह ओर्डर दे दूगा. वैसे भी, वो हाथ दो के हमारे पीछे पड़े हैं. So, make sure. मिश्ष्ष्टी, यह वर्य, वर्य, प्रिटी. और इंटलिजिन तू. और आपको यह जो आफोर्ड तो लूज इस ओर्डर. तू. हलो, गौरब. हाई, सुष्ष्टी, व्हावायूँ? मैं तो ठीक हूँ, अच्छा उवा तुम्ने फोन किया. मैं बस तुम्हे करने ही वाली थी. वह साजन फार्मा से मिस्टर कुमार थे. कुछ ओडर और कुछ कुमिशं की बात कर रह थे. साजन, फार्म, हाँ, हमारे पुराने क्लाइंट्स हैं और मिस्टर कुमार ने रिसेंटली जॉइन किया है कमिशन एक्सपेक्ट रहे होंगे ना थेखो किसी भी आलत में हमें ये अडर लूज नहीं करना चाहिए एक आइडिया है, अगर तुम कहो तो मैं विने से बात कर लूँ हाँ, गुड़ा आइडिया, उसे बात करो ना आल राइट, as you say, so मेरा सोना पुतर क्या कर रहा है मैं? मैं? मैं क्या कर रहा हूँ जो भी कर रही हो, तुम कर रही हो अब तुम भी कुछ करो फिलहाल मुझे कुछ कैश की जरूरत है क्या मैं पूछ सकता हूँ तुम्हे कैश क्यों जाहिए? जरूर बताऊंगी, पहले तुम वादा करो कि तुम खुशी-कुशी दे दोगी ओके, I promise Actually, क्या है ना कि इस रिष्टी को कुछ जरूरी पेमिंट करनी है और गौरब आउट ओफ टाउन है कितना कैश चाहिए? दो अलाख रुपए मेरे पास नहीं है इंकम टेक्स डिपार्टमेंट से छुपा सकते हो मुझसे नहीं मेरी जान ले लो लेकिन मेरा कैश मत लो, प्लीज जान तो मैं तुम्हारी ले हिलूँगी जरूरी है जरूरी है नाव ग्यों मेरे कीश टूदी सेफ यह लाओ हाई मेरा हिरा पुतर मैं सत के जावा किसी की नजर ना लगे बाय यह तो दया की देवी बन जाएगी और मेरा दिवाला निकाल कर रहेगी किसी न किसी तरह करों का पैसा निकाल कर रहेगी मैं यह जंजट क्यों पाल लिया गुड लगता तो यह जैसे तुम कंपणी की बॉस हो विन्या मैं इस कंपनी का बॉस है विन्या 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 मैंने सुचा की आहल टेक चांस क्या कहा मैंने कहा किस रिष्टी को जो कैश भेजना था उप सिधार ले जाएगा प्प हाँ जरूर जरा समाल के बहुत महनत से यह पैसे कमाई है हाँ डोंट वरी इसे मैं अपना ही पैसा समझूगा बिलकुव तो इसे मैं अपना ही पैसा समझूगा और जिदार नाइस कि मुझे भी तुम्हारे साथ चलना है केश यह कम इसक्यूज मी साला कमीन इसकी गल्फरंड तो कौरव लेगिया अब यह साला मेरी होने वाली गल्फरंड और मेरा कैश दोनों को अपना समझ के लिए जा रहा है यानि मेरी अर्निंग और मेरी सेविंग दोनों जा रहे इसक्राइब इसक्राइब कौन मुला रहे? वो रही हाँ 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 यह हाँ मैं अभी कुमार को फोन लगा लेती हूँ हाँ यह हलो मिस्टर कुमार हाँ मेरे पास पैसे आगे है मुझे कहा मिलन आपसे आपके जब पीछे वाली विंडो है मैं वही पर हूँ हाँ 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 मिस्टर कुमार स्षिष्टी आपने यह जो पैसे मंगवाए थे आपको मैंने अकेले आने के लेका था आपको मैंने अकेले आने के लेका था एनिवेज आप अपना ओडर कल ओफिसे कलेक कर लीजेगा ओके थैंक यू हाँ आए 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 आप इसे मिलने का इंतजार कर रहा था क्या बात है आज तुम मुझे कुछ ज्यादा इंपोर्टन्स दे रहे हो मैं कुछ सोच रहा था क्या ना में उसका सिद्धार्थ सिद्धार्थ और स्रिष्टी यह सब इन दोनों की मिले भगात है ना सब कुछ गौरब की एपसेंस में हुआ और वो जिसने दो लाख रुपे लिये थे क्या नाम था उसका कुमार कुमार यह कुमार भी इन दोनों के साथ मिला हुआ है राइट तुम्हारा मतलब है कि कुमार ने स्रिष्टी और सिद्धार्थ से मिलकर हम सब को बेवकुफ बनाया है जैसे कभी-कभी तुम मुझे बेवकुफ बनाती हो मैंने तुमें कब बेवकुफ समझ नहीं आता सेक्रेटी तुम मेरी हो लेकिन काम उन के लिए करती हो और तुम से अच्छी तो स्रिष्टी है कम सिकम गौरव की लॉयलत है जाओ जाके उसे ट्रेन लेकर आओ एक्स्क्यूज मी तुम मुझे स्रिष्टी से कम पेर कर रहे हो there चांके का स्रिष्टी को मैंने ट्रेन किया अब तुम मुझे द्रीष्टी से ट्रेनिंग लेने के लिए कैंऊ अरे कैसी ट्रेनिंग यहीं चुब की कम् Giray पाइदा पूफ्म और पिर पर यहारे प्यार में पर जाये तुमसे अच्छा तो गौरव है क्योंकि वो तुमसे एक बेटर बिजनसमेन है और कई गुना ज्यादा अमीर भी स्रिष्टी लखी है कि उसे गौरव जैसा बॉस मिला है ओ नो यह मैंने क्या कर दिया अब समझ में आया पता है तुम दोनों एक जैसी हो बहुत स्मार्ट और शातिर बड़ा अच्छा प्लान बनाया एक अच्छी सी कंपनी में नौकरी लेंगे और फिर एक अमीर लड़के से शादी करेंगे और तुम्हें तो पता है बहुत से बहुत ही समझदार लड़की है अब मुझे समझ आया गौरव से शादी करके उसका सारा माल हड़कर सुधार के साथ भाग जाएगी तुम फ्रॉड हो इसका यह मतलब नहीं कि सारे फ्रॉड है तुमने गौरव का फाइदा उठाया स्रिष्टी ने सिर्फ गौरव को तुम से बचाया लेकिन अब प्लान में चेंज है तो कि मैं गौरव को स्रिष्टी से बचाऊंगा वाव गौरव मेरे भाई बड़ी लंबी उमरे तेरी तो यार गौरव गौरव तेरी बहुत चिंता हो रही है मुझे कहां है तू मैं तो ओफिस में हूं अचा सून मैंने दोजे फोन किया थांक यू कहने के लिए तूने मेरी अपसंस में मदद की सली यार कैसी बाते कर रहा है तू मेरा दोस्त है मेरे भाई जैसा है तूने हमेशा मेरी मदद की मैं तेरे या इतना नहीं कर सकता है अचा सुन Gaurav यार तेरे से कुछ जरोरी बात करनी है तू आज सु मुन्ना मिने, इतने दिनों बाद, कैसा है? फर्स क्लास अरे नहीं यार एसास हो गया मुझे कि अमर लॉलीपॉप चूसनी की नहीं है पता नहीं यार सिस्टी ने तुझे किन-किन चीजों से मना किया है क्या? कुछ नहीं है, छोड़े सब, बिजनस कैसा है? बैटना, बैट के बाते करते हैं कुछ लेगा? नहीं बिजनस यार काफी अच्छा चल रहा है सिस्टी ने काफी अच्छा समाल लिया अरे हाँ सुनने में आये तो अपनी सेकेटरी से शादी कर रहा है कर्एक्ड, मैं और सिस्टी शादी कर रहा है यार, ऐसी क्या मजबूरी हो गई तू चाहे तो किसी भी लड़की से सादी कर सकता नहीं पेर अपनी सेकेटरी से हिर्म वो मेरी हर चोटी बड़ी बात का ख्याल रखती है I just can't wait for the day और तेखा जाये तो बहुत सुंदर भी है ना हाँ यार सुंदर तो है और खूबसूरत बला है मतलब? I mean तेरा कितना अच्छा ख्याल रखती है तेरे लिए लंज सर्व करती है अपने हाथों से खिलाती है कि खाले मेरे मुन्ना खाले मुन्ना कह कह के सब कुछ कर जाती है हाँ लेकिन यह सब तुझे कैसे बता है क्योंकि जो मेरी सेकेटरी है प्रिया वो तेरी सेकेटरी स्रिष्टी की बहुत अची दोस्त है इन फेक्ट दोनों रूममेट हैं और प्रिया एक शृष्टी को अपेशल काइंड आफ ट्रेनिंग दी है कैसी ट्रेनिग जो तेरी कम्जोरी है ना तेरा बच्पना उसको हथियार बनाने की यह सब दोनों का प्लाइन है कैसा प्लाइन? जो शृष्टी है ना वो तुछ से शादी करके तेरा सारा माल हडपलेगी और अपने बॉइफेंड सिद्धात के साथ भाग जाएगी सिद्धात शृष्टी का बॉइफेंड है? मुन्ना तू मुझे बता कुमार तेरे एपसेंस में क्यो कमिशन मांगने आया? क्यों आया? क्योंकि मौका सही था और स्रिष्टी ने मौके का फायदा उठाया यार जहां तक मुझे लगता है ना ये कुमार और सिद्धार्थ एक ही है और इसके पीछे मास्टर माइंड है स्रिष्टी मुझे सबसे ज़्यादा टेंशन इस बात की है कि स्रिष्टी ने तेरे से कुछ डॉक्यूमेंट या कोई पेपर तो साइन नहीं करा लिया अंकल की सारी मेहनत जाएगी तू रोड पे आ जाएगा कहां जाएगा क्या करेगा कभी सोचाए सबसे जाधा टेंशन तो इस बात की है पर कोई बात नहीं कि मैं हूना बच्पन के दोस्त है यार मेरा घर तेरा घर है यू आर ओल्वेस वेलकम तो बस भगवान से प्रात्ना करता हूं कि उसने ऐसा कुछ ना किया हूं मुन्ना मुझे एक मीटिंग के लिए जाना है लेट हो रहा है मैं चलता हूं हां बाए मुन्ना तो अभी भी बहुत बच्चा है सोच समझ के काम किया कर आगे क्या करना है ये तुझे पता होना चाहिए आगे करना है अरे विने यहां गौरब से मिलके आ रहे हो हां लगता फिर से दोस्ती हो गई हां सब आप ही की वज़े से नहीं विने अगर तुम हमारी मदद नहीं करते तुमने अर्डर नहीं मिलता हां थैंक्स अणीवे और प्रिया कैसी है गुड़ यह और सी तुमने रिकवरी कि धंकी नाती हो थी रवी जी सर कैसा है तू ठीक हूं यह क्या है छोड़ा रिचार्ज मेरे फोन की बेट्री डेड हो गई है एक अर्जेंट कॉल करना है फोन थे थाइंक्स हलो हालो हालो कुमार बोल रहा है अरे यार तौफा मिला कैश और आश गजब की सेक्रेटरी है यार तुमारी मसा आगे रहा है अच्छा बुरा मत मान ना मैंने पैसे उसी को दे दी है विचारी गरीब है उसका फायदा हो जाएगा और आगे भी जाके अगर कभी यूनो वड़ा मीन हाँ अन्यवेस तुमार ओडर तुम्हें मिल जाएगा और यार फंटास्टिक सेक्रेटरी शाबभाश मेने तेरा जवाब नहीं है गोरभ गोरभ सी एक गुड न्यूज है I have done it the value एक करोड सीना बहुत कुछ यह ना तुमने इस ओडर के लिए सब तुम्हारे लिए गोरभ अच्छा छोड़ो मुझे यह बताओ इनाम क्या मिलेगा मुझे तुम्हारी एक पप्य जप्पी चाहिए क्यों सिधार्त और कुमार्स जो पप्पी आर जप्पी मिली थी वह काफी नहीं क्या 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 है तुमने कि सब्सक्राइब कर दो! आउट! अर्यों के? नहीं हुआ सश्टी यह है मेरी तरफ से तुमारा फुल और फाइनल सेटिल्मेंट अर्यार तुमारा तौफा मिला कैश और आश अर्यों मत्मानना मैंने पैसे उसी को देल दी सिधार तो कुमा से जो पप्पी और जप्पी मिली थी, वो काफी नहीं है स्रिष्टी, सम्तिंग रॉंग, क्या हुआ तुरो कियो रही है, बोलना क्या हुआ, तो ने कहा धाना, Protect Boss, तो खुद Protect हो जाएगी, देख, यह प्रोटेक्शन का एनाम यह क्या हो इसको गॉरब नी थपड मारा हैं, क्या यह तुने क्या किया प्लीज यार अब लेक्चर मत देना मैंने जो किया ठीक किया देख मुना इतना गुस्सा अच्छा नहीं है अरे ऐसा क्या कर दिया उसने नौकरी से निकाल देता हाँ और क्या मैंगलोर से आय थी इतनी दूर से अपनी मां को अकेला चोड़कर तरस आ गया था मुझे इम उच चलना सिकाया अच्छी लगने लगी थी मुझे बरोसा करने लगा था मैं उस पर और आज बरोसा तूट गया पते है उसने क्या कहा है मुझे क्या पता था 2,000,000 के लिए अपने आपको उस कुमार क्या हॉले कर देगी और केरेक्टर लेस का से डिपकेट देके मुझे अपन इतनी गिरी हुए हरकत है। उसकी इस गिरी हुए हरकत को, मैं कभी नहीं बोल पाऊंगी। कभी नहीं। Sorry Srishti, मुझे लगता है कि इस सब की पीछी कहीं न कहीं, मैं ही जिम्मिदार हूं। यार, मैं तो यह सोच रहा हूं, कि अगर मैं अपने सेकेटरी प्रिया के चक्र में पढ़ जाता, तो मेरा क्या हाल होता? बाप रे बाप बाप रे बाप बाप है यह कौन हो तुम? मैं हूँ प्रिया, सृष्टी की गार्डियन ओ, इस पूरे प्लान की मास्टर माइंड राइट? और अगर मैं मास्टर माइंड हूँ भी, तो मेरे पास माइंड तो है, तुम्हारे पास तो वो भी नहीं है देखो, वो हमारी प्रॉब्लम है यह करने के आई हो? मैं यहां तुम दोनों को सबक सिखाने के लिए आई हूँ मतलब? मतलब मैं तुम्हें बाद में बताऊंगी पहले तो मुझे यह बताओ किस रिष्टी पर हाथ उठाने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यह जानने के बाद कि उसने मेरे साथ क्या किया है क्या करता उसकी पूजा? और यह पूछने का तुम्हारा हक क्या है? तुम मुझसे हक्की बात मत करना और रही बात हाथ उठाने की तो तुम पर हाथ मैं उठाओंगी ओर हदकर्ड़ी तुम्हें में ही लगवाओंगी और हाँ मुझ से पंगा लेने की जुरप तुम मत करना क्यूंकि अगर तुमने ऐसा किया न तो देखना, अंजाम बहुत बुरा होगा. वेट वेट. मुझे लगता है कि गौरव ये तुम्हारी चाल है. तब ही तुम शादी का बहाना करके पंजाब भाग गए. और यहां पर तुमने स्रिष्टी को कुमार के सहरे छोड़ दिया. ताकि तुम्हारी 2,00,00 रुपे इससे निकल सके, है न? यहाँ. यूँअविश बास्टर्ड, हाँड़ यू. तुम्हारा काम तो निकल गया. इसलिए तुमने स्रिष्टी को बेज़द करके अपने इस ओफिस और जिंदगी से बड़े आराम से निकाल दिया. देखो, तुम मानो या ना मानो, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, और नहीं मैं ऐसा कुछ भी कर सकता हूँ. तुमने नहीं किया तो फिर किस नहीं किया? I just don't get this. Now I get it. यह सब कुछ तुम्हारा की आधरा है, नहीं? तुम सब कुछ सच सच बताते हो, या फिर? देखो, मैं तुम्हें पहले ही बोल रहा हूँ. मुझे ये समय मत इंवाल्व करो. मुझे ये सब से कुछ लेना देना नहीं. उससे क्या पूछ रही हो? तुम्हें मैं खुद कुमार से सुना देता हूँ. ये सब, आपने मुझे बुलाया. तुम्हारा नाम कुमार है? जी नहीं, मैं रवी हूँ. ये नमबर तुम्हारा है? जी हाँ, मेरा नमबर है. तो तुमने अपना फोन किसी को दिया था? अगर इसने अपना मोह खोल दिया, तो सब सब देनाश हो जाएगा. और उनों ने मुझे अचर रुपेव दिये. तुम जाओ रवी. ये सब. ओमाइ गाड्ट! तुम इतना गिर सकते हो? ये गड़ब! गड़ब मेरी बात सुझ अशा नहीं है, तुम जाओ जाओ रहा है, गड़ब! आम सौरी गड़ब! गड़ब! गौरफ। जोड़ो अने मैं से गौरफ। जोड़ो झाल… जाड चान से बार तो मैं से तो यार! कभी सोथ की नहीं सबस्क हो कि इस भी नहीं करेंगा तो गौरफ। क्या कर रहाया है यार मेरी ऐकाच मैं सांस नहीं आ रहा रहा हूँ गौरफ, इसे पूछ। क्या वो बॉस को फ़सा के शादी नहीं करना चाहती थी? अपनी वक्वास और गंदी शक्र लेकर मेरे सामने से दफा हो जाओ अन्द मैं तरी चान दे लूँगा इस गराउट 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 गौराउट एक बात बताओ क्या स्रिष्टी नि कभी भी अपना पर्सनल सेकेटरी का फर्ज ठीक से नहीं निभाया? क्या उसने तुमसे कभी प्यार नहीं किया? क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम उसके बगयर नहीं जी सकते? और इसके लिए तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए गौराउट जब एक रिलेशन बनता है न तो उसमें मुसीबते आती है और उनका मिलके सामना करना पड़ता है और जब भरोसा टूट जाए तो उस रिलेशन का क्या अंजाम? गौराव भगवान नि तुम दोनों को मौका दिया है कि तुम दोनों यी जान सको कि तुम दोन एक दुसरी के लिए क्या हो इस मौके को मत गवाओ अब तुम बैठ के ये सोचो कि स रिष्टी के बिना तुम क्या हो And I wish you all the best for that जबे चलगकना सबुए बार जग्रादा करें नुड़ा झालकन करें लाए क्ला एंइ जब जब जड़ा भालकन करें चलगर तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन मेरा जीवन है सनम जैसे सूखी नदी, जैसे बुझता दिया, जैसे पतजड की रुत में जाके जिया जैसे बेसुर की ताल बेना होली गुलाल जैसे बिखरे अर्मान किसी बिरहन की तान तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन बें रंग हुए हैं, सब रंग हसी खोसी गई हैं, खुशियां कही बें रंग हुए हैं, सब रंग हसी खोसी गई हैं, खुशियां कही जैसे आखों से नीद, जैसे नीदों से खौब जैसे दिल से खे हैं सारे अहसास जैसे ठहरे हैं पल बीते जाते हैं कल जैसे धुनला है सब तेरा मेरा लग है रभ तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन, तेरे बिन मेरा जे रन्यासनम कुछ निये तुम्हारे और मेरे बीच में कर देखो शिष्टी में जानता हूं कि तुम गुस्से में हो और क्यों नहो उस कमीने विष्वास किया जो हरवत मुझे दोका देता रहा और जिस इंसान मेरा हर मुश्किल में साथ दिया उस पर शक्किया लेकिन में तुमारा लादल मुननह हुं हुआ लेकिल बॉयवां और लिटल बॉयँ एक करमाम में मुझेक्स अखिर कब तक कब तक तुम मुद्धेक्स करते रहोगे व्य दोन्त यू ग्रुम उप लॅ एitate, जो कि दूल फूल भ्रॉब्ते तुम कभी बड़े नहीं हो सकते हैं श्रिष्टी एक बार देखो मैं तरफ देखो अधिने तुम्हाना दिया वा चोला भी पहन लिया और तुम्हेशा केती थी कि मुच्छों में अपने बापा के तरह बड़ा और जिम्मेदार लगूंगा यह भी बहुत पहले लगा लेनी चाहिए थी लेकिन सच बताओं तो मैं बड़ा होना ही नहीं चाहता था बच्चा बना रहने मुझे मज़ा आरा था लेकिन अब मैं बड़ा होना चाहता हूं शादी करने के बड़ा होना जरूर है ना यह यह जो तुमने निशानी दी है यह तुम्हारा बच्पना नहीं था यह तुम्हारे बड़े होने का जबूत है लेकिन तुम पर हाथ उटाके मैंने बहुत बड़ी गल्ती किये इस बात की सजा तुम मुझे दो या ना दो मैं अपने आपको जरूर दूंगा छोड़ो इसको यह मुझसे परदाश नहीं हो रहा इम सॉरी शिष्टी इम सॉरी अरी रव्यो मैं छोड़े कहीं मच आना तुम भेना चीन ही पाऊगा तुम भेना पहले जहापड फिर जहपी तुम सच में बच्ची हो I love you I love you too Srishti Oh I am so happy for you तुमने नसिव गौरव को समझा लेकिन अपने प्यार को पाया चलो मेरा ना सही कम से कम तुम्हारा मिशन तो काम्याग हुआ ना यह मिशन कहा था यार यह तो सब मिशन था तुम्हारा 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 तुम्हारी झाल कुछ उमीदे ना पूरी हो तो किस्मत के सहारे छोड़ देना चाहिए इसी में इनका भला है अखिर दिल जलाने से क्या फाइदा नई जिन्दगी की शुरुवात तो रात से ही होती है ना ना pies तेरे की पैटि की पोसनल सेकेटरी बनेगी है ना मुन्ना बड़ा प्यारा ममी का दुलारा मुन्ना बड़ा प्यारा ममी का दुलारा कोई कहे चांद कोई आँख कतारा हस तो भला लगे, रोए तो भला लगे ममी को उसके बिना कुछ भी आच्छा न लगे जे ओ मेरे लाल, जे ओ मेरे लाल तुमको लगे मेरे उमर, जे ओ मेरे लाल मुना बड़ा फ्यार या, ममी का दुला या मुना बड़ा प्यार या, ममी का दुला या कोई कहे चांद, कोई आँख कतारा एक दिन वो मा से बोला, क्यों फूंकती है चूला एक दिन वो मा से बोला, क्यों फूंकती है चूला तोडे रोटी तोडे रोटी आम खा ले काहे कर रोज रोज तोई जमिला मम्मी को आई हसी हज के वा के हिंड़ लगी लाल मेहनद के बिना रोटी किस घर में पकी जी ओ मेरे लाल मनना बड़ा प्यारा मम्मी का दुलारा झाल